हेलो फ्रेंड्स, आज जो जानकारी आपको दी जा रही है वो है कैसे हम घर में अपने फूलों से हर्बल टॉनिक बना लें। देखिए ये छोटी सी बालकनी चारों पूरे चारों तरफ इसमें फूल ही फूल खिले हुए हैं। सभी तरीके के फूल हैं क्योंकि इसमें धूप अच्छी आती है और इसमें हमने हर्बल टॉनिक जो घर में बनाए थे उसका उपयोग किया और आप उसका रिजल्ट जो है वो देख सकते हैं। इस वीडियो के साथ आप बने रहिएगा, आप लास्ट तक इसको देखिएगा तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा कि हर्बल टॉनिक का यूज करने से क्या फ़ायदा है। ये जानकारी आपको दी जा रही है moderngardeningandfarming की सौजन्य से। तो आप देख सकते हैं बालकनी में ये जो प्लांट लगा पिटूनिया, ये लास्ट टाइम मैंने लगाया था और आप देखिए कि सर्दियों में कितना सुंदर रहा। इसी तरीके से बोगनबेलिया है जो कि फरवरी मार्च से लेके बरसात में खिला, फिर बरसात के बाद ये अभी भी खिल रहा है। तो ये सारी जानकारी के लिए आप मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए, बेल आइकॉन बटन दबा दीजिए ताकि आपको जानकारी मिलती रहे। तो बाल जैसा कि हम बात कर रहे थे कि किस तरीके से हम अपने प्लांट्स को अच्छा बना सकते हैं, फूल खिला सकते हैं, तो सबसे पहले जानेंगे गुड़हल के फूल से टॉनिक हम कैसे बनाएं। फ्रेंड्स अभी क्या है, गुड़हल के फूलों का टाइम है, अगस्त से दिसंबर तक अभी लगातार ये गुड़हल के फूल खिलते रहेंगे। मेरी तो बालकनी में खिलते रहते हैं, लेकिन फूलों को भी मैं वेस्ट नहीं जाने देती। जब ये फूल खिलते हैं उसके बाद ये दो दिन खिले रहने के बाद तीसरे दिन ये मुरझाते हैं, सूख जाते हैं। तो इन फूलों से आप बहुत ही अच्छा हर्बल टॉनिक तैयार करते हैं, उसकी जानेंगे विधि कि कैसे हम इसको तैयार करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आप ले लेंगे एक छोटा सा ग्लास, ग्लास में पानी ले लीजिए और साथ में लीजिए थोड़े से जो उड़हल के फूल हैं जो आपके बेकार हो गए हैं, चाहे वो पूजा पूजा के दौरान आपके जो फूल चढ़ाए जाते हैं भगवान पे, वो फूल भी आप ले सकते हैं या फिर जो प्लांट में सूख जाते हैं डायरेक्ट वो भी ले सकते हैं। उसको आप ग्लास में डाल देंगे। ग्लास में डालने के बाद आप देख सकते हैं कि हमने अच्छी तरीके से इनको इसमें होटअप कर दिया। उसके बाद इसमें पानी डाल देंगे, पानी ऐड कर देंगे, पूरा ग्लास पानी से भर देंगे। उसके बाद थोड़ा सा हल्के हाथों से इसको दबा देंगे क्योंकि फूल हल्के होते हैं तो वो पानी में ऊपर आ जाते हैं। और ऐसा करके आप इसको कम से कम चार से पाँच दिन तक इसी तरीके से आपको इसमें छोड़ देना है। आप देखेंगे कि धीरे-धीरे इसका जो जूस होता है वो छन कर इसमें आ जाता है। इसके बाद हम इसको छान लेंगे तो आप देखिए इस तरीके का इसका जूस तैयार होता है। इसके बाद गेंदा के फूल से हर्बल टॉनिक कैसे बनाते हैं इसके बारे में जानते हैं। फ्रेंड्स अभी गेंदा का सीजन आ गया है और पिछली बार भी गेंदा के सीजन जब था तब मैंने इस जूस को बनाया था। आप देखिए कि जब गेंदा का सीजन होता है तो हमारे पास फूल ही फूल होते हैं। फूल खिलने के बाद जब टूट जा मतलब सूख जाते हैं तो हम उसको फेंक देते हैं। हमें फेंकना नहीं है, हो सके तो हम सारे जो हमारे फूल तैयार होते हैं सारे फूलों को हमको तोड़ के अपने पास कलेक्ट करके रख लेना चाहिए, क्योंकि ये जो सूखे फूल हैं हमारे बड़े काम आते हैं। जब हम भगवान पे चढ़ाते हैं फूल सूख जाते हैं तो उस बेस्ट फूल को हम यूज कर सकते हैं। ये देखिए ये फूल हमने जो पूजा के दौरान चढ़ाए थे उन फूलों को मैंने इकट्ठा कर लिया है और इकट्ठा करने के बाद इसको मैं क्या करूँगी, पानी से भरे एक गिलास में डाल के रख दूँगी। बहुत सिंपल मेथड है, इसमें कोई भी आपको ऐसी फिजिक्स नहीं लगानी है जिससे कि आपको दिक्कत हो या आप उसको आपको बनाने में काफ़ी टाइम लगे।
ये बहुत ही ईजी मेथड है, आप आराम से इसको बना सकते हैं। अगर आप बहुत व्यस्त हैं तो ये सबसे अच्छा टॉनिक है। फूलों से टॉनिक बनाना बेहद आसान है। पानी, सादा पानी में आप इसको अच्छी तरीके से भर के रख देंगे। तो इस तरीके से इसको भी दबा देना है, हल्की उता, हल्के उंगलियों से दबा दीजिए ताकि अंदर पानी में अच्छी तरह डूब जाए। और इस तरीके से हमको इसको लगभग चार से पाँच दिन तक इसको इसको भी छोड़ देना। इस तरीके से जब हम चार से पाँच दिन तक छोड़ेंगे तो आप देख सकते हैं कि ये ऊपर फफूंद हो गई है और नीचे में पाँच दिन के बाद ये स्थिति है और नीचे जो है पानी जो है पूरा गंदा सा हो जाएगा। जब आप इसको मिलाएँगे तो कुछ इस तरीके से पानी दिखने लगेगा। तो क्योंकि इसमें अब फूल है तो इसमें हमें फिर से छान लेना होगा। देखिए नीचे जो जब फूल सड़ने लगते हैं यानी कि पूरा रस निकल जाता है तो नीचे की तरफ बैठ जाते हैं। तो हमें करना क्या है कि इससे इसके जूस को हमें छा, छान लेना है, क्योंकि अगर हम ऐसे डायरेक्ट कहीं भी नोजल में अगर यूज़ करेंगे यानी स्प्रे करेंगे तो ये जो जूस है इसके जो इसके पार्ट्स हैं गेंदा के वो उसमें फंस सकते हैं, नोजल को ब्लॉक कर सकते हैं। तो हमें इसको अगर स्प्रे के रूप में करना है तो इसको हमें इस तरीके से छान लेना होगा। और जो शेष फूल जो आप देख रहे हैं छन्नी में बचे, इसको आप गमले में डाल दीजिए तो ये खाद बन जाएंगे। तो इस तरीके से ये देखिए जूस हमारा रेडी हो गया है और ये जूस बहुत ही बहुत ही उत्तम क्वालिटी का है। इसको डालने से क्या होता है, इसमें पोटास और फास्फोरस रिच मात्रा में होता है। साथ ही साथ इसमें कुछ माइक्रोन्यूट्रिएंट्स जैसे जिंक और जिंक होता है, तो ये बहुत फ़ायदेमंद होता है प्लांट्स में बम्पर फ्लावरिंग के लिए। तो आप अगर घर में इस तरीके के फूलों से इस तरीके का जूस बनाकर पौधों में स्प्रे कर दें या उसकी सॉइल में दे दें तो देखेंगे कि पौधे की ग्रोथ बहुत अच्छी होती है और साथ ही साथ फूलों से पूरा पौधा भर जाता है और हरा भरा भी हो जाता है। तो हम इस तरीके से ये जूस को तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स जब ये जूस तैयार कर लेंगे उसके बाद हम स्प्रे करेंगे। इसके लिए हमें क्या करना है, हमने इसमें दस से बीस, दस से बीस एम एल एक छोटी सी कटोरी में आप इस जूस को ले लीजिए। इसके बाद इसको एक लीटर के बॉटल में इसको डाल दीजिए। मैंने इसमें थोड़ा जूस की मात्रा ज़्यादा ली है क्योंकि प्लांट की हेल्थ थोड़ा अच्छी नहीं थी, इसलिए हमने स्प्रे करने के लिए इसकी क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा ले ली है। और एक लीटर का जो हमारा स्प्रेयर है इसमें हमने डाल दिया। आप देखिए फरवरी के महीने में जो हमारा रेन लिली का पौधा है लगभग मरने के कगार पर है, मतलब काफ़ी अच्छी स्थिति में नहीं है। लेकिन बाद में जब हमने स्प्रे कर दिया तो इसकी स्थिति देखिए, जून के महीना आते आते पूरा ही रेन लिली एकदम हरा भरा हो गया और जुलाई आते आते इसमें फूल ही फूल खिल गए हैं। तो ऐसा है फ्रेंड्स, ये बिल्कुल आप इसको ऐसा अगर करते हैं तो आपके यहाँ भी इसी प्रकार से फूल ही फूल खिल जाएंगे। तो आप इसको झट जल्दी से इस बार आपको ये मौका छोड़ना नहीं है, इस बार आपको ये मौका ज़रूर अपने पौधों में डालना है, यूज करना है ताकि मौका छूटे। देखिए दस एम एल एक लीटर पानी में घोलकर हमने मालती लता की जड़ में ये दिया था मार्च में। देखिए इसमें मार्च के महीने में किस तरीके से इसमें छोटे छोटे किल्ले आने लग गए थे। क्योंकि पौधा बिल्कुल ड्राई हो जाता है, गर्म जो खूब सर्दी पड़ती है उसमें मालती लता का पौधा लगभग सूख सा जाता है। तो ऐसे में अगर आप इस फूलों से बने जूस का यूज़ करते हैं, चाहे वो गेंदा का हो चाहे उड़हल का हो, तो मार्च के महीने में खूब अच्छी पत्तियाँ आती हैं। और आप देख लीजिए, आप देखिए जो लगभग ये मई जून और जुलाई आते आते ये हमारा पूरा ही मालती लता का जो पेड़ है वो अच्छी तरीके से पत्तियों और फूलों से भर गया है। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप हर्बल टॉनिक्स का यूज़ करके अपने बगिया को हरी भरी बना सकते हैं। Thank you so much.